तुमने हिंदू बेटियों को love jihad का दर्द दिया, हमने MUSLIM बेटियों को तीन तलाक से आजादी दी। ये है हिंदू संस्कार, ये है हिंदुत्व।
हिंदू धर्म में लौटने पर Mukhtar Ansari के नाम से हत्या की धमकी दी जा रही है। पूनम को शमिया बना दिया गया। ससुर और जेठ आए दिन आबरू को नोचने की कोशिश करते हैं। छोटी बच्ची पर भी गलत नजर रखते हैं। विरोध करने पर पति को जानवरों की तरह पीटा जाता है। ये कहना है पूनम का, जो इस वक्त शमिया है। इस्लाम की बर्बरता को देखकर ये घर वापसी करना चाहती है, लेकिन घर वापसी की कीमत शायद इसे अपनी जान देकर चुकानी पड़े। इसलिए सीएम योगी से गुहार लगाई है, हिंदू लड़कियों को किसी मुसलमान से शादी ना करने की गुहार लगाई है। जय श्री राम, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर और आप देखना शुरू कर चुके हैं कैपिटल टीवी का special show third eye. Third eye में आज आपको बताऊंगा उस महिला की जबानी जो 14 साल पहले love jihad में फंसकर पूनम से शमिया बन गई। पूनम के अंदर जो दर्द है, उस दर्द को हर उस हिंदू लड़की को देखना चाहिए जो इनके जिहाद का शिकार होकर कहती है कि मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। Mukhtar Ansari इस नाम से हर कोई परिचित है। उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में कोहराम मचाने के बाद इस वक्त ये योगी के सिकंजे में है और अभी दो दिन पहले ही इसका बेटा भी गिड़गिड़ाता हुआ सरेंडर करने पहुंचा था। लेकिन अब मुख्तार का वो हाल होने वाला है जो शायद उसने सपने में भी नहीं सोचा होगा। पहले आपको ये पूरा मामला समझाता हूं। उत्तर प्रदेश की राजधानी LUCKNOW में एक परिवार को घर वापसी करने पर Mukhtar Ansari और एक मंत्री के नाम से धमकी दी जा रही है। असल में मूल रूप से रायबरेली की एक हिंदू महिला ने अनारकला के एक MUSLIM व्यापारी से शादी की थी और अब उसका पूरा परिवार हिंदू धर्म अपना रहा है। धमकी के कारण पूरा परिवार कई दिनों से घर में दुबका बैठा है। महिला की बेटी पढ़ाई के लिए स्कूल नहीं जा पा रही। महिला का नाम पूनम सिंह है, लेकिन निकाह के बाद धर्मांतरण कर उसे समिया सिद्दीकी बना दिया गया। वहीं उसके पति का नाम Salim Haider था, लेकिन हिंदू धर्म अपनाते हुए उसने अपना एक हिंदू नाम रख लिया।
महिला ने बताया कि उनकी शादी को चौदह साल हो गए हैं, लेकिन इस दौरान उन्हें काफ़ी मानसिक प्रताड़ना का सामना करना पड़ा। उन्होंने बताया कि उनके ससुर और परिवार के बाकी लोग उन पर दबाव बनाते हैं कि किसी और MUSLIM पुरुष से संबंध बनाने पर उन्हें हज का शबाब मिलेगा। महिला ने बताया कि ये लोग पहले सिद्दीकी नहीं थे, लेकिन इन्होंने अपना नाम बदल लिया। महिला ने बताया कि शादी के बाद से ही उन्हें Mukhtar Ansari के नाम पर मरवा डालने की धमकी दी जा रही है। हिंदू लड़कियों को ये लोग गलत नज़र से देखते हैं। साथ ही महिला ने आरोप लगाया कि उसके जेठ ने उसके साथ बलात्कार करने की कोशिश की, उसका पक्ष लेने पर पति की पिटाई की गई, महिला को गोमांस खिलाने की भी कोशिश की गई और कहा गया कि यह प्रसाद है, इसके बिना MUSLIM नहीं बन पाओगी। महिला ने बताया कि अब उसने अपने पति के साथ तंग आकर हिंदू धर्म अपना लिया है। हिंदू धर्म अपनाने के बाद उन्हें रास्ते में रोककर मारने की धमकी दी जा रही है। आज तक से बात करते हुए पूनम ने बताया कि उसके ससुर ने उसके साथ बदतमीजी की और कहा कि मेरे साथ रिलेशनशिप में रहो, तुम्हें सब कुछ देंगे। दस दिनों से परिवार के लोग बाहर नहीं निकले, बच्ची को भी धमकी मिल रही है। महिला ने हाथ जोड़कर योगी सरकार से निवेदन किया है कि उनके परिवार को न्याय दिलाया जाए और वापस से हिंदू धर्म में सुरक्षित रखा जाए। महिला ने कहा कि उन्हें अपने लिए डर नहीं है, बच्ची के लिए भय है जो मासूम है। अब पूनम के पति की बात सुनिए। पूनम के पति की बात थोड़ा गौर से सुनने की जरूरत है। पूनम के पति का कहना है कि उन्होंने अपनी इच्छा से हिंदू धर्म की खासियतों को देखते हुए हिंदू धर्म अपनाया है। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने घर में ही देखा है कि उनके भाइयों और अब्बा का व्यवहार कैसा है। जहां ऐसी धमकी दी जा रही हो, उस धर्म में भला वो कैसे रह सकते हैं। हिंदू लड़की से शादी करने को इस्लाम में सबाब का काम बताया जाता है। हिंदू धर्म में वो सुरक्षित रहेंगे और उनके दोस्तों और जानने वालों ने इस फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने हिंदू लड़कियों से अपील करते हुए कहा है कि वो कभी किसी MUSLIM लड़के से निकाह ना करें, वरना उसका हाल उनकी पत्नी की तरह होगा। ना वो उस घर की बेटी बहू बन पाएंगी और उसके साथ ही घर में बलात्कार का प्रयास होगा या बलात्कार किया जाएगा और बेटी का जन्म होते ही उसका भी रेप करने की कोशिश की जाएगी। उन्होंने पूछा कि ऐसे मजहब में वो क्यों रहें।
यहाँ पूनम और उसके पति की बात खत्म होती है। अगर आपने इन दोनों की बातों को ध्यान से सुना होगा तो आप अच्छे से समझ गए होंगे कि आखिर चल क्या रहा है। हिंदू के लिए ये भाई होंगे, लेकिन इनके लिए हिंदू सिर्फ चारा है। हिंदू लड़कियों से love jihad करके बच्चे पैदा करने हैं और आदमियों का गला रेतना है। हर एक हिंदू इनके लिए काफिर है, फिर भी हिंदू लड़कियों की आंखों पर पट्टी बंधी है। हर साल हजारों लड़कियां love jihad की भेंट चढ़ जाती हैं, जिनमें से कुछ का धर्म परिवर्तन करा दिया जाता है और ज़्यादातर की बलि चढ़ा दी जाती है। ये गजवाए हिंद का एजेंडा है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। इनका असली मकसद यही है कि हिंदू कोख से जन्मे बच्चे को हिंदू के खिलाफ ही हथियार के रूप में इस्तेमाल किया जाए। भारत में सदियों से सभ्यता का संघर्ष चलता आया है, चाहे हमारी संस्कृति पर प्रहार हो या धर्म का अनादर। विधर्मियों ने हर प्रकार का षड्यंत्र किया हिंदू को नीचा दिखाने के लिए। इनका गजवाए हिंद का सपना तो पूरा नहीं हो पाया। अब बदले हुए हालातों में ये लोग पहले की तरह तलवारें निकालकर युद्ध भी नहीं लड़ सकते। ऐसे में जिहाद करने और काफिरों को हराने के लिए नए-नए तरीके अपनाए जाते हैं। love jihad उनमें से एक है। love jihad एक मानसिक विकृति है जिसका उपयोग समाज में जनसांख्यिक बदलाव लाने और हिंदू महिलाओं का शोषण करने के लिए किया जाता है। अपनी पहचान छुपाकर हिंदू नाम का उपयोग कर हिंदू कन्याओं और महिलाओं को फंसाया जाता है, उनसे विवाह किया जाता है। उसके बाद शुरू होता है असली खेल। जब पहचान उजागर होती है तब महिलाओं पर धर्मांतरण का दबाव डाला जाता है, उनका शोषण किया जाता है और ज़्यादातर की हत्या कर दी जाती है। इस काम के लिए इन्हें पैसे दिए जाते हैं। देश विदेश से पैसा आता है और मुख्तार जैसे लोग अपना डर दिखाते हैं। मुख्तार पहले से ही माफियागिरी के चक्कर में जेल में सड़ रहा है और अब धर्मांतरण के इस मामले में इसका नाम आना इस बात का गवाह है कि दबाव हर तरीके से बनाया जाता है। मुख्तार के लिए संकेत अच्छा नहीं है। इस मामले में मुख्तार बचने वाला भी नहीं, क्योंकि सरकार में बाबा बैठे हैं। थर्ड आई में आज के लिए इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी एक नए मुद्दे के साथ। तब तक देखते रहिए कैपिटल टीवी। सतर्क रहिए, सुरक्षित रहिए। नमस्कार।